नमस्कार दोस्तों आज आप सभी का हमारे यूटीब चैनल रोश्टेड वाइज में स्वागत है आज हम आपको एक ऐसी महान हस्ती से मिलवाने जा रहे हैं जो हमारे स्टूडियम बस पहुचने ही वाले हैं नास्त्रों के अनुसार जब भी कोई महान हस्ती कहीं पहुचती है तो हंगामा जरूर होता है तो दिल थाम कर बैठिये नेता जी कुछी पहलों में बस पहुचने वाले हैं आए नेता जी बैदान साथ है आए आए नमस्कार जो गाड़ी में अँनको भी नमस्कार जो एक दूसरे से घुस् घुस करया हैं उनको भी नमस्कार Licern को नमस्केल और उनकी वैनों को भी नमस्कार यह हमरा असाइण नहीं होता है एसिस्टेंड होता है अरे नेता जी गाजर तो सब्जी में होता है यह तो से कोड़ी गार्ड है अरे आप नेता है नहीं नहीं पहले तो ही बोल ले फिर बाद में मैं आगे तो शारी नेता जी तो दुबारा बत्तमी जी नहीं होनी चाहिए समझे है आये नेता जी इसान ख्रहर कीजिए इसमें हम बैठेंग क्या एतनी छोटी कुछी काय रखे हो इस पर तो हमारे बंबी नहीं आई हो तो हम क इसका मान से एक संतुलना हिला हुआ है घूमने दो इसे घूमो बेटा आराम से घूमो तुम नेता जी अब हम आपका इंटर्वियू शुरू करने जा रहे हैं पूछो का पूछना चाहते हो तुम अबसे सबसे पहले नेता जी ये बताए आपका जनम कहां हुआ था अबे आदमियों की पैजामा हम इतने चोटे हैं हमें कही से बताओगर अच्छा नेता जी ये बताए आपकी हॉवीज क्या है अबे ये हॉवी क्या होती है रहे अरे हॉवीज का मतलब है कि आपको क्या क्या काम करना पसंद है हम जे है हमें तो वो वपे बहुत पसंद है पर तो तूट ही पड़ते हैं क्योंकि जिन्दगी का मज़ा तो खटे में है अरे नेता जी मेरे कहने का मतलब या है कि आपकी पॉलिटिक्स में क्या हो भी है अरे ये पॉलिटिक्स क्या होती है रे अरे नेता जी पॉलिटिक्स का मतलब होता है राजनीती अच्छा नेता जी अब हम आप से कुछ जन्रल नालिज की बाते करना चाहते हैं नेता जी हमारा पहला सवाल ये बताए चांद पर पहला कदम किसने रखा था अच्छा तो नेता जी हमारा दूसरा सवाल बताए चांद पर दूसरा कदम किसने रखा था नेता जी अब हम आप से कुछ राजनित्ती की बात चाते हैं तो नेता जी ये बताए आपकी गवर्मेंट कैसी चल रही है ये गवर्मेंट क्या होता है अरे यार कोर्मेंट का मतलब होता है सरकार तुम्हें भी तो बोलो राम भरो से पारी जिन्दाबात जिन्दाबाद अभे तो में आर अभी रुको बास में करें जिंदबाद जिंदबाद समझें नेटा जी ये बताएए आपका डेमोक्रेसी के बारे में क्या ख्याल है अभे ये डेमोक्रेसी क्या होता है लोकतंत्र नेटा जी तालिया तालिया नेता जी के लिए तालिया अब समझ गई जनेता जी ये बताइए पिछले मैंने गाउं में आग लगी थी उसमें आपकी क्या संभावता थी अरे ये पूछी हमने क्या नहीं किया जितने घायल थे उनको समसान घाट पहुचाया और जितने मर गए थे उनको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया मुर्दा लोगों को अभी भी होस्पिन लाने की कोसिस कर रहा हैं तो अरे साइंटिस्ट लगवा दिया उनके उपर जितने घायल थे उनको 50 रुपए का मुअब दिया है और जितने मर गए थे उनको 10 रुपए का यससे ज्यादा कुछ और कर भी चा सकते हैं अब तुम लोग समस्ते क्या हैं काम समझें अच्छा नेता जी ये बताएए आपकी पार्टी का चुनाव चिन क्या है जूता है जूता है अच्छा नेता जी ये पताएए आपने अपनी जन्ता के लिए क्या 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 है인가 बड़ और अब पता नहीं क्या होगा जमतया गुस्ते में लग रही है इसका मतलब नेता जी चरप्ठ हैं अब क्या होगा होगा क्या अब नेता जी फेले जाएंगे और फेशे भी जाएंगे अरे सेक्यूर्टी अरे अरे तुम लोग कहां जा रहे हो